Hi. Hello.
एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में तोलू और मोलू नाम का दोस्त रहते थे। दोनों की दोस्ती इतनी घनी थी कि लोग उनकी दोस्ती की मिसाल दिया करते थे। एक बार तोलू और मोलू किसी ज़रूरी काम से कहीं जा रहे थे। उनका ये सफ़र एक घने जंगल से हुए गुजरता था। वो जंगल बहुत ही घना था और बहुत ही डरावना था। उस जंगल में बहुत सारे जंगली जानवर रहते थे, जिसे तोलू को काफ़ी डर लग रहा था। उसने अपने दोस्त से कहा, मोलू यार, मुझे बहुत डर लग रहा है। ये जंगल कितना घना है, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। तुझे डर नहीं लग रहा है? अरे तोलू, इसमें डरने की क्या बात, कोई भी मुसीबत आए तो भी मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा। चलते चलते अचानक एक मोड़ पर जोर से आवाज़ आई। किसी जंगली जानवर की गरजने की आवाज़ थी ये। तोलू और मोलू दोनों ही घबरा गए। वो कुछ समझ पाते तभी वहाँ पे एक जंगली भालू दिखा। वे दोनों डर के मारे कांपने लगे। खतरे को सामने देखते ही मोलू, जो कहता था कि मुश्किल समय में कभी साथ नहीं छोड़ेगा, वो पहले ही डर के मारे पेड़ के ऊपर चढ़ गया। लेकिन तोलू को तो पेड़ पर चढ़ना नहीं आता था।
मोलू, मुझे पेड़ पर चढ़ना नहीं आता है, तू मुझे पेड़ पर चढ़ने में मदद कर।
रोते रोते तोलू ने बहुत बार मोलू से विनती की, पर मोलू ने एक न सुनी।
नहीं नहीं, मैं नीचे नहीं आऊँगा और यहाँ पेड़ पर छुपने की जगह भी नहीं है। तुम कहीं और जाके छुप जाओ। अगर मैं नीचे आया तो भालू मुझे खा जाएगा।
इतने में ही भालू तोलू के और पास आता है। ये सब मोलू पेड़ के ऊपर से देख रहा होता है। तोलू को कुछ समझ नहीं आता कि वो क्या करे, और भालू धीमे धीमे नज़दीक आ रहा था। तभी तोलू को एक विचार आया। उसके स्कूल में सिखाया था कि भालू कभी मरे हुए इंसान को नहीं खाता है। वो तुरंत वहीं पर लेट गया और थोड़ी देर के लिए सांस रोक ली। भालू तोलू के नज़दीक आया, थोड़ी देर वहाँ पर खड़ा रहा, पर उसे लगा ये मरा हुआ इंसान है, तो वो वहाँ से चला गया। ये सब मोलू देख रहा था। उसने तोलू से पूछा कि भालू ने तेरे कान में आके क्या कहा?
भालू ने मेरे कान में आके कहा कि जो दोस्त मुसीबत के समय में साथ ना दे उसे दोस्ती नहीं रखनी चाहिए।
इतना कह के तोलू वहाँ से चला गया।